Hello everyone, welcome to Beat The Street. आज हम बात करने वाले हैं एक इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में जो कि आ रहा है NETWORK 18 और उनकी ग्रुप कंपनी से रिलेटेड। एक बुरी खबर आ रही है। बुरी खबर ये है कि जो हाथवे केबल और DEN नेटवर्क्स और यहाँ पे NETWORK 18 और TV 18 broadcast, ये चार बड़ी कंपनियों के बीच में जो मर्जर की बातें चल रही थी, जिस मर्जर को यहाँ पे रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ने फरवरी 2020 में अनाउंस किया था, उस मर्जर के हिसाब से NETWORK 18 के अंदर अब यहाँ पे डेन और हाथवे और TV 18 broadcast को मर्ज कर दिया जाएगा। वो मर्जर अब कैंसिल हो चुका है। कंपनी ने अभी एक डिस्क्लोजर 20 अप्रैल को, जो कि कल आया है, उसके हिसाब से यहाँ पे बताया है कि कंपनी ने ये मर्जर को अब कैंसिल किया है। इंपॉर्टेंट अपडेट ये है कि ये किस कारण कैंसिल हुआ है। कैंसिलेशन का रीज़न है DEN हाथवे नेटवर्क्स और यहाँ पे हाथवे केबल और डेटा कॉम के अंदर यहाँ पे मिनिमम पब्लिक शेयर होल्डिंग करके एक रिक्वायरमेंट होती है सेबी की, उसका यहाँ पे नॉन कंप्लायंस हुआ है और इस कारण यहाँ पे शेयर होल्डर्स को स्टॉक एक्सचेंज ने एक नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट देने से मना कर दिया दोनों कंपनीज़ को। अगर मैं आपको बताऊँ कितना कितना परसेंट स्टेक है, तो ये जैसा कि अगर हम स्टेक देखते हैं कंपनी का, ये हम बात कर रहे हैं यहाँ पे हाथवे केबल की, जिसके अंदर अगर आप देखोगे तो प्रमोटर का स्टेक 94% है, ठीक है, और मैक्सिमम स्टेक जो आ, आ, सेबी के हिसाब से हो सकता है वो है 75%, ठीक है। वहीं पे अगर हम देखेंगे यहाँ पे DEN नेटवर्क्स में, तो DEN नेटवर्क्स में जो स्टेक है वो 86% है, जो मैक्सिमम अलाउड है सेबी के यहाँ पे रूल्स के मुताबिक यहाँ पे 75% है और इसी के कारण ये मर्जर कैंसिल हुआ है। आप सभी को मैं एक और बात बताना चाहूँगा, जियो ने अभी थोड़े टाइम पहले इन दोनों कंपनियों में अपना स्टेक भी बेचा है इसको कम करने के लिए, मिनिमम पब्लिक शेयर होल्डिंग का कंप्लाई करने के लिए, बट वो जो स्टेक बेचा है वो फिर भी बेचने के बाद भी यहाँ पे ज़्यादा है। और ये जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है ये दिसंबर 20 तक के, मार्च 21 के शेयर होल्डिंग पैटर्न अभी तक आए नहीं है, बट लगभग मैंने जितना कैलकुलेट किया है, जैसा कि अगर अपन देखेंगे, हम लोग ने कैलकुलेशन करी है यहाँ पे एक कंपनी की, तो मैं उसका बताना चाहूँगा कि उसमें क्या हुआ है। तो जैसा कि अगर आप देखेंगे, ये है हमारा जो शेयर होल्डिंग पैटर्न, ये कौन सी कंपनी के लिए है, ये यहाँ पे DEN नेटवर्क्स के लिए। DEN नेटवर्क्स के अंदर जिसके अंदर 86% स्टेक है, उसके अंदर अभी तक जो कितना स्टेक बेचा जा रहा है वो 6, 2, 8 और 2, 10, 10% लगभग करीबन स्टेक बेचा जा रहा है। और फिर भी ये अभी भी एज ऑफ now ये शेयर होल्डिंग पैटर्न जो है वो फिर भी यहाँ पे 75% के लगभग रहेगा, बट अभी भी कंप्लाई नहीं है। और अगर आप देखोगे तो उसमें भी यहाँ पे जो स्टेक है हाथवे केबल में भी वो काफ़ी ज़्यादा है। तो ओवरऑल इस कारण से यहाँ पे ये जो मर्जर है अब ये टाल दिया गया है।
ठीक है, अब अगर आप मुझसे पूछते हैं कि इस पर क्या इम्पैक्ट होगा शेयर प्राइस वगैरह पे, तो मैं आपको बता दूं इसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट होगा सभी कंपनियों पे और यहाँ पे हमें एक थोड़ी बहुत गिरावट भी देखने को मिल सकती है। बट साथ ही में एक इंपॉर्टेंट अपडेट ये है कि नेटवर्क 18 और देन नेटवर्क्स और हाथवे केबल वगैरह के रिजल्ट्स भी आ चुके हैं, तो जिसका एनालिसिस हम लोग सेपरेट करेंगे और उसमें जानेंगे कि क्या होगा क्या नहीं होगा। लेकिन ये सारी चीज़ें थी, ये एक मर्जर रिलेटेड अपडेट था जो कि मर्जर अब ये टल गया है। अगर ये मर्जर हो जाता तो इंडिया की सेकंड लार्जेस्ट मीडिया कंपनी बन जाती सोनी के बाद, सोनी ग्रुप के बाद। तो अब ये मर्जर नहीं होगा तो अब प्रॉब्लम है। अब प्रॉब्लम कैसे होता है देखो, अगर मर्जर हो जाता ना तो कॉस्ट सेविंग्स वगैरह होती है और यहाँ पे क्या होता है, एक कंपनी में जो अच्छी चीज़ें हैं वो दूसरी कंपनी को मिलती है, तो इस कारण से यहाँ पे ना मर्जर फ़ायदेमंद होता है। बट ये अभी फ़ायदेमंद नहीं है क्योंकि अब ये मर्जर टल गया है, तो यहाँ पे एक शेयर प्राइस में आपको गिरावट देखने को मिल सकती है। ये जो डील थी ये शेयर एक्सचेंज रेशो के थ्रू होने वाली थी, जहाँ पे अगर आप देखोगे तो 92 शेयर्स मिलेंगे यहाँ पे, हर 92 शेयर्स नेटवर्क 18 के वाल मिलेंगे यहाँ पे। अगर आपके पास 100 शेयर है टीवी 18 में, अगर आपके पास यहाँ पे 100 शेयर है हाथवे के तो 78 शेयर दिए जा रहे थे और वहीं पे 191 शेयर्स मिलेंगे जब आपके पास 100 यहाँ पे देन नेटवर्क्स के शेयर थे। तो ये सारा शेयर एक्सचेंज रेशो था जिसके कारण यहाँ पे थोड़ी बहुत यहाँ पे कंपनी के अभी शेयर में भी अगर आप देखोगे ना तो इन चारों कंपनी के शेयर एक साथ चलते थे क्योंकि इस शेयर एक्सचेंज रेशो के कारण। बट अब ये मर्जर टल गया है तो अभी यहाँ पे किसी की भी एक कंपनी का प्राइस बाकी तीनों कंपनियों के प्राइस को यहाँ पे डिराइव नहीं करेगा और गवर्न नहीं करेगा। तो ये सारी चीज़ें, ये एक नेगेटिव खबर है पूरे ग्रुप के लिए और रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के लिए भी। तो ये सारी चीज़ें हैं। अगला अपडेट हम लोग लाएंगे इन कंपनी के डिटेल्स पे और इनका एनालिसिस करेंगे क्यू फोर रिजल्ट का, जहाँ पे हम लोग और सारी चीज़ें को डिटेल में समझेंगे और कैसे कंपनी परफॉर्म कर रही है। उन सब चीज़ों को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाइए, शेयर कीजिए वीडियो सभी शेयर होल्डर्स के साथ ताकि वो जान सके। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।